कृषिय ग्रामीन विकास केंद्र एवम HDLC के सहयोक से जले के कटकमदाग प्रखन के अडराई एवम बेस में पाइलट प्रोजेक्ट के तहट स्ट्रॉबरी की खेती करवाई रही है पाइलिट योजना के तहद कराई रे स्ट्रॉबरी की खेती से होने वाले मुनाफ़ी से किसान खुश है। साहित किसान अगले वर्ष व्यापक पैमाने पर स्ट्रॉबरी की खेती की योजना बना रहे हैं। किसान विनाय प्रजापती का कहना है कि वहाँ बर्षों से टमांटर फूल गुभी सहत अन्य सब्जीयों की खेती कर रहे हैं लेकिन उसमें लागत अधिक है और मुनाफा का स्ट्रोबरी की खेती करने में लागत कम है लेकिवाँ अधिक है उन्होंने कहा कि इस वर्ष 10 दिश्मल जमीन में उन्होंने स्ट्रॉबरी की खेती की है अगले वर्ष एक या दो एकर में स्ट्रॉबरी की खेती कर अधित मुनाफ़ा प्राक्त करेंगे इसलिए हम अधिकारी त्रदीज मुखर जी कहते हैं कि स्ट्रॉबरी की खेती पाइलेट योजना के तहत करवाई जा रही है एक तरफ फजल की विविधता उदेश है तो दूसरी और अधिक मात्रा में किसानों को मुनाफ़ा पहुंचाने की योजना है अच्छा मुनाफ़ा होने के कारण के सानुच साहे थे उन्होंने कहा कि स्ट्रॉबरी की खेती में चार गुना मुनाफ़ा कमाया जा सकता है तो मानके चलिए उधान के तौर्ण हम यह बोल सकते हैं कि दस देसीमेल जमीन में अगर उसको तीस हजार का वो लागत उसका लग रहा है तो उसमें लगभाग वो एक लाख रुपे तक कमा सकता है युवा के सा अनजय कहते हैं कि वे भी स्ट्रॉबरी की खेती सीख रहे हैं अगले वर स्ट्रॉबरी की खेती कर अच्छा मुनाफ़ा प्राप करेंगे अगर दो गड़ा बनाई यह पहले वाला जब मल से भड़ जाएगा ना यह चालू हो जाए और साल भड के अंदर इसके अंदर जो मल है यह खाद बन जाएगे इसे खाली कर दीजे इसी तरह हो चाले जो है वह अजीवन चलता रहा ना वीवारी फालेगे ना बद्वर्वर पैसे अरे वो सप्टिक टान से काई गुना सच्टा हाँ क्या समझेगे सवचाले दो कड़ो वाला ही बन वाला हुआ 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 स्वच्चता को आदद बनाना है Wanna see something hot क्या तुम्हारे ठुमके में है मेरे वाला दम जोश पराए अपना ठुमका लगाद दुनिया हिला चालेंज अपलोड करें और हर अपते जीतें 25 लाग तक के इनाम कर्माद पराए राटाए उया करें आपका लाग जिर्श पराए जो पराए इनाम